Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. अभी कुछ दिन पहले हमने Chrysanthemum यानी गुलदाउदी की फ्लावरिंग आपसे शेयर की थी, जो कि पॉट्स में ग्रो किए हुए plant थे। काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हुई, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वीडियो ज़रूर चेक कीजिए। आज हम वेस्ट में ग्रो किए हुए प्लांट्स आपसे शेयर करेंगे और उसकी फ्लावरिंग और साथ ही Pot Stand पर यानी कि Plant Stand पर किस तरह से ये फ्लावरिंग कर रहे थे और कैसे लग रहे थे, ये भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये Plant Stand हमने शेयर किया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर चेक कीजिए किस तरह से घर पर आसानी से free में आप ये तैयार कर सकते हैं। और जो ये पौधे जिनमें लगे हुए हैं वो भी free का ही सामान है, कोई पॉली बैग है, कोई छोटी सी मटकी है, कोई कुल्हड़ है, तो वेस्ट में ही ये ग्रो किए हुए हैं। और आप इसकी फ्लावरिंग भी देखेंगे तो आपको देखकर बहुत अच्छा लगेगा कि बिल्कुल भी पैसे खर्च नहीं हुए हैं। या फिर कोई टूटा हुआ पॉट है तो वो भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो उसमें ये फ्लावरिंग है, तो कैसे हमने इसको लगाया हुआ है Pot Stand पर। तो सभी में धीरे धीरे फ्लावरिंग स्टार्ट हो रही है। काफ़ी कमेंट्स आते हैं कि ये plant कब फ्ला-, फ्लावरिंग करता है। तो देखिए अपनी अपनी जगह पर अपने अपने हिसाब से ये plant Flowering करता है। जैसे कि कहीं पर जल्दी इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है, कहीं पर लेट, और जहाँ पर ठंडक रहती है वहाँ पर ये दो बार भी फ्लावरिंग कर देता है, लेकिन हमारे यहाँ एक ही बार फ्लावरिंग करता है, हमने पहले बताया हुआ है। तो हमारे यहाँ पर ये दिसंबर में फ्लावरिंग स्टार्ट करता है। इसकी कलियाँ दीपावली के बाद से आनी शुरू हो जाती हैं, काफ़ी छोटी होती हैं और काफ़ी टाइम ले लेती हैं वो खिलने में। लगभग एक से डेढ़ महीना यानी कि तीस से पैंतालीस दिन लग जाते हैं कलियों से फूल बनने में। लेकिन जब इसकी फ्लावरिंग स्टार्ट होती है तब बिल्कुल दिल खुश हो जाता है। तो डिफरेंट वैरायटी हैं, डिफरेंट कलर्स हैं। बटन Chrysanthemum भी है इसमें और इसमें स्पाइडर Chrysanthemum भी है। इस तरह से डिफरेंट कलर हैं और डिफरेंट इस ये मिनिएचर है। और इसमें ड्वार्फ भी आती है, अगर आप ड्वार्फ लेना चाहते हैं जो कि छोटे साइज़ की होती है तो वो भी आप ले सकते हैं। देखिए कितने छोटे से पॉट में हमने plant ग्रो किया हुआ है। ये एक कटिंग थी लेकिन इसमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। लास्ट ईयर एक वीडियो शेयर की थी जिसमें हमने टू इंचज़ के पॉट में इतने छोटे पेपर कप में हमने ये plant ग्रो किया हुआ है और उसकी फ्लावरिंग आपसे शेयर की है, तो वो भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए। रिलेटेड वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। तो यहाँ पर जितना भी आप सामान देख रहे हैं ये सब कुछ वेस्ट है और वेस्ट में इतनी ज़्यादा खूबसूरत फ्लावरिंग, तो आप भी ये काम कर सकते हैं। और अभी जैसे फरवरी आएगी तो आप इसकी कटिंग्स वेस्ट में ग्रो कर सकते हैं, या फरवरी में नहीं ग्रो करना चाहते हैं, आपको पूरे साल plant संभालना पड़ेगा, तो आप जुलाई से इसकी कटिंग्स ग्रो कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ग्रो करना भी आपको मिल जाएगा। तो ये सभी, ये जो आप येलो देख रहे हैं ये स्पाइडर वैरायटी है, स्पाइडर Chrysanthemum इसको कहते हैं। तो धीरे धीरे इसकी भी बहुत सारी कलियां खिलने लगी हैं। लास्ट ईयर हमने ये plant लिया था और दो तीन पौधे इससे बना चुके हैं। बाकी म्यूटेशन के बारे में हमने जो आपसे बताया था कि हमारे plant में म्यूटेशन होता है, दो वैरायटी ऐसी हैं जिसमें म्यूटेशन होता है। म्यूटेशन होता क्या है, यानी कि परिवर्तन। जैसे कि ये फूल आप देख रहे हैं, ये वाइट नहीं था, ये ये वाली वैरायटी थी, यानी कि ये मजेंटा कलर की वैरायटी थी, लेकिन इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। और एक वैरायटी ये है, इसकी जो ओरिजिनल वैरायटी है वो अभी आप मरून कलर के नीचे देखेंगे।
तो वो मरून कलर की वैरायटी से चेंज होकर ऑरेंज कलर बन गया है। तो इस तरह से हमारे पास टोटल जो हमारे पास नाइन कलर्स हैं, नाइन कलर में भी अब लगभग हमारे पास बारह तेरह कलर हो चुके हैं जो कि म्यूटेशन से हुए हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि जो म्यूटेशन से कलर चेंज हुए हैं वो आपके हमेशा रहेंगे, उसमें भी परिवर्तन होगा। जैसे नेक्स्ट ईयर आप देखेंगे तो इसमें दूसरा कलर आपको देखने के लिए मिलेगा, लेकिन शेड्स वो पिंक से रिलेटेड ही होंगे। जैसे कि पिंक कलर की फ्लावरिंग में म्यूटेशन हुआ है तो वो या तो वाइट हो जाएगा या हल्का सा उसमें पिंकनेस होगी या फिर वो डार्क कलर ले लेगा, लेकिन होगा वो पिंक में ही। और ऑरेंज है तो वो ऑरेंज में होगा। ये पॉट्स वाले प्लांट्स हैं कुछ, तो ये भी आप वीडियो ज़रूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिए। तो जो म्यूटेशन हुआ है वो इसमें हुआ है, ये ऑरेंज कलर से और मरून कलर से ये ऑरेंज कलर में हो गया है, लेकिन इसका जो शेप है वो भी चेंज हुई है। जो इसका मेन ओरिजिनल प्लांट है उसमें छोटे फूल आते हैं और म्यूटेशन के बाद ये फूल बड़ा हो गया है। तो ये हमने पहले कहीं सुना नहीं था, ना ही देखा था, लेकिन फिर जब हमने अपने खुद से एक्सपीरियंस लिया इस अपने प्लांट्स में, तब जाकर पता चला कि अरे हाँ, ये तो म्यूटेशन हुआ है। क्योंकि जब ये कलर हमारे पास थे ही नहीं तो ये कहाँ से आ गए, और हमने इनकी कटिंग्स ग्रो की हैं, तो कटिंग्स ग्रो करने के बाद इसमें म्यूटेशन होता है। कभी-कभी फर्टिलाइज़र के कारण हो जाता है, कभी-कभी नेचुरल हो जाता है। तो इस तरह से अगर आपके पास भी कोई इस तरह की वैरायटी है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपके किसी प्लांट में भी म्यूटेशन हुआ है या नहीं हुआ है। लास्ट ईयर भी इस पर एक वीडियो शेयर की हुई है म्यूटेशन पर, तो उसको उसको आप ज़रूर देखिएगा, उसमें आपको सारी जानकारी सही से मिल जाएगी। ये क्रीम कलर वाला जो है प्लांट, इसमें कभी म्यूटेशन नहीं होता है, क्योंकि एक तो ये पहले ही क्रीम कलर में है। ये पुणे से हमारे पास गिफ्ट आया था प्लांट, इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। और ये स्पाइडर जो Chrysanthemum है, इसके और भी कलर्स हम ऐड करने की पूरी कोशिश करेंगे, क्योंकि ये फूल काफ़ी बड़ा होता है और काफ़ी दिन तक रहता है और काफ़ी खूबसूरत लगता है। बिल्कुल एक क्रैकर के जैसा लगता है ये, जैसे दीपावली को जब पटाखे चलाते हैं तो उसमें जैसे होता है स्काई शॉट्स वगैरह, उसकी तरह बिल्कुल देखने में लगता है। तो इस तरह से किसी प्लांट में अभी फ्लावरिंग हो रही है, किसी किसी में अभी पुराने हो चुके हैं फूल। और ये बटन Chrysanthemum भी में भी डिफरेंट कलर्स आते हैं, तो वो भी आप ग्रो कर सकते हैं, जो कि काफ़ी छोटा फूल होता है। एक कमेंट हमारे पास आया है कि हमारे फूल छोटे हो रहे हैं तो हमें क्या करना चाहिए। तो ऐसा कुछ नहीं होता है, वो वैरायटी पर डिपेंड करता है। अगर आपके जो प्लांट्स हैं, जो वैरायटी है वो छोटे फ्लावर वाली है तो वो छोटा ही फूल खिलेगा। तो वीडियो के एंड में आप देखिएगा कि म्यूटेशन कितने कलर्स में हुआ है, तो ज़रूर चेक कीजिए। ये छोटा सा एक कुल्हड़ है। लास्ट ईयर हमने टू इंचेस के पॉट में जो वीडियो शेयर की थी, उसमें एक बार कमेंट में आया था कि अरे ऐसा नहीं करना, जैसे दूसरे लोगों को कमेंट बताते हैं, कमेंट में आंसर करते हैं, तो उसमें ये आया था एक कमेंट कि अरे ऐसा नहीं करना, आपका प्लांट ख़राब हो जाएगा। तो हम ये इसलिए बताते हैं, जैसे आपके पास कोई छोटी कटिंग है तो वो आप इतने छोटे कुल्हड़ में ईजीली ग्रो कर सकते हैं। तो उसमें सब अपनी अपनी राय देते हैं, तो अच्छी बात है कमेंट करना, राय देना, लेकिन हम आपको कोई भी गलत बात नहीं बताएंगे। जो सही है वही आपसे शेयर करते हैं, जो हमारा एक्सपीरियंस है वही आपसे शेयर करते हैं।
तो विंटर में सबसे ज़्यादा Chrysanthemum हमारे गार्डन में सबसे ज़्यादा एक तरह से चमक देता है, बहुत ही ब्यूटीफुल गार्डन बना देता है Chrysanthemum. तो आप भी इसको ज़रूर ग्रो कीजिए और आप एक पौधे से डिफरेंट प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं, जिससे रिलेटेड वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी किस तरह से इसको ग्रो करना है। तो अगर आप इसको फरवरी में ग्रो करना चाहते हैं तो फरवरी में कर सकते हैं और इसको जुलाई, अगस्त, सितंबर में आप ग्रो कर सकते हैं। फ्लावरिंग पाने का सबसे अच्छा जो तरीका है वो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें पिंचिंग करना होता है। जितना आप पिंचिंग करते हैं उतनी ज़्यादा शाखाएं आती हैं और उतनी ही ज़्यादा plant पर फ्लावरिंग होती है। पिंचिंग का काम आप जुलाई से शुरू कर सकते हैं। जुलाई, अगस्त, सितंबर तीन मंथ में पिंचिंग करनी होती है। फिर अक्टूबर में पिंचिंग नहीं करनी होती है क्योंकि फिर उसका कलियां बनाने का समय होता है, तो उस समय आप बिल्कुल डिस्टर्ब ना करें, नहीं तो फ्लावरिंग पर असर पड़ेगा, या तो फ्लावरिंग बिल्कुल नहीं होगी और या फिर कम होगी। तो ये जो हमने मिस्टर बनाए थे ये हमने यहीं पर बैठा दिए हैं साथ में, क्योंकि इसमें एक plant था Chrysanthemum का, तो ये इनके साथ बहुत सूट कर रहे हैं बैठे हुए। और फिर हमने जितने भी पॉट्स थे वो भी इसमें साथ में शेयर कर दिए हैं। तो इन प्लांट्स में देखिए म्यूटेशन हुई है, ये एक ही plant से चार कलर बन गए हैं और डिफरेंट शेप्स भी इन्होंने ले ली है। इसी तरह इस कलर में भी म्यूटेशन हुई है। ये मरून कलर था, मरून से ऑरेंज कलर बन गया है और इसका शेप भी बड़ा हो गया है। तो आप ज़रूर बताइए वीडियो कैसी लगी, कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए और म्यूटेशन कैसी लगी ये ज़रूर बताइए। Thank you.